नमस्कार दोस्तों, modi जी का लाल किले से भाषण था। भाषण क्या, यूं समझ लीजिए कि modi जी 2024 में वोट मांगने की प्रैक्टिस कर रहे थे। 15 अगस्त के कार्यक्रम में देश के सुपर हीरो डी वाई चंद्रचूड़ भी शामिल थे। चंद्रचूड़ जी 15 अगस्त के कार्यक्रम में गए थे तो modi जी ने मंच से उन्हें धन्यवाद कहा।
और मैं भारत के सुप्रीम कोर्ट का भी धन्यवाद करता हूं कि भारत की सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आप जो जजमेंट देंगे उसका जो ऑपरेटिव पार्ट होगा वो, वो जो अदालत में आया है उसकी भाषा में उसको उपलब्ध होगा। मातृभाषा का महात्म्य आज बढ़ रहा है।
लेकिन जब modi जी का सरकारी मंच पर रैली नुमा भाषण खत्म हुआ, जब वो खुद को अगला प्रधानमंत्री घोषित करके मंच से उतरे तो Amit Shah भी उठ पड़े। सामने इस दशक के super hero justice D Y Chandrachud को देखा तो बेमन ही सही हाथ मिलाया और जब तक चंद्रचूड़ हाथ जोड़ते तब तक Amit Shah दूसरी तरफ मुंह करके चले गए। Chief justice of India Amit Shah से पोस्ट में बड़े हैं। कार्यक्रम में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का प्रचुर मात्रा में सम्मान होना चाहिए था, लेकिन जो लोग चीफ जस्टिस के डिसीजंस के खिलाफ कानून बना लेते हैं वो चीफ जस्टिस का सामना कैसे कर सकते हैं? एनीवेज, चीफ जस्टिस से नाराजगी तो मंच पर दिख गई। नरेंद्र modi भी कोर्ट पर संसद में सवाल उठा चुके हैं।
मणिपुर में अदालत का एक फैसला आया। अब अदालतों में क्या हो रहा है वो हम जानते हैं।
दोस्तों, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से सिर्फ यही लोग नाराज नहीं हैं। संदेश नीचे तक है कि चीफ जस्टिस ही सरकार की नाक में नकेल डालने वाले इकलौते आदमी हैं। इसीलिए इतिहास में ये पहली बार है कि ट्रोल आर्मी चीफ जस्टिस को ट्रोल करने लगी है। जब चीफ जस्टिस ने मणिपुर के ऊपर ये कहा था कि अगर सरकार कुछ नहीं करेगी तो वो कार्रवाई करेंगे, तो ट्रोलर आर्मी ने चीफ जस्टिस की खिंचाई कर दी थी। सरकार और सुप्रीम कोर्ट के बीच की टकराव अब बिल्कुल साफ दिखाई देने लगा है। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इलेक्शन कमीशन के मुखिया को नियुक्त करने वाली कमेटी में चीफ जस्टिस होंगे, लेकिन सरकार कानून ले आई और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का नाम हटा दिया। दिल्ली वाले मामले पर भी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को ओवररूल किया और कानून लेकर के आ गई। जजों के नामों पर मुहर लगाने में सरकार इतना समय लेती है कि कोर्ट को चिल्लाना ही पड़ता है। इस देश में दो कानून मंत्री हटाए जा चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भी दूसरे रास्तों से सरकार ईडी के मुखिया को अपने साथ रखे हुए है। दोस्तों, सत्ता में मौजूद कुछ नेताओं का मंत्र है कि अगर किसी को सही रास्ते से ना हटा पाओ तो उसकी इमेज गिरा दो, जैसे राहुल गांधी के साथ हुआ, जैसे मेरे जैसे तमाम स्वतंत्र पत्रकारों के साथ किया जा रहा है। देश के इतिहास में पहली बार हो रहा है कि चीफ जस्टिस को ट्रोल आर्मी ट्रोल कर रही है। एक वक्त था दोस्तों जब सुप्रीम कोर्ट की खबरों को दिखाने और बताने में बड़ा संयम बरता जाता था, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट की खिंचाई ट्रोल आर्मी ऐसे करता है जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया किसी पार्टी के नेता हो।
अभी अभी की बात है, एक photo chief justice of India के नाम से वायरल कर दी गई कि चीफ जस्टिस ने कहा है कि हम भारत के संविधान, भारत के लोकतंत्र को बचाने के लिए अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इसमें आपका सहयोग भी बहुत ज़रूरी है। सभी लोगों को एकजुट होकर सड़कों पर उतरना होगा और सरकार से अपना हक मांगना होगा। ये तानाशाही सरकार लोगों को डराएगी, धमकाएगी, लेकिन आपको डरना नहीं है, बने रहना है, हिम्मत करो और सरकार से हिसाब मांगो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। इसमें नीचे डीवाई चंद्रचूड़ का नाम लिख दिया गया। दोस्तों, इस साजिश को पहचानिए। ये पोस्ट सिर्फ इसलिए वायरल की जा रही है क्योंकि इससे लोगों के दिमाग में ये जाना चाहिए कि चीफ जस्टिस सरकार के फैसलों पर मुहर इसलिए नहीं लगाते हैं क्योंकि वो सरकार के खिलाफ हैं और सरकार के खिलाफ रहने वाले कुछ करें उसका लोड नहीं लेने का। दोस्तों, इस वायरल पोस्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट को चिट्ठी लिख करके सफाई देनी पड़ गई कि ये कुछ मतलब ऐसा सुप्रीम कोर्ट या फिर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बिल्कुल नहीं लिखा है या फिर उन्होंने बिल्कुल नहीं कहा है। दोस्तों, अब सीजीआई को चाहिए कि ऐसे लोगों के खिलाफ कड़े से कड़ा एक्शन ले ताकि ट्रोलरों की हिम्मत अब और ना बढ़ सके। अभी के लिए इतना ही। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो फिर इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और हक और अधिकार से कह रही हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद।